ऑल राइट, कितना अच्छा होता ना, पेट्रोल का दाम बहुत कम हो जाता, इन्वायरमेंट में पॉल्यूशन कम हो जाता, फार्मर खुशहाल हो जाते, उनके हाथों में बहुत पैसा होता, उनका इनकम 2022 तक डबल हो जाता। ये सब होगा, ये सब अचीवेबल है और ETHANOL BLENDING जो है उसी डायरेक्शन में एक स्टेप है, आप कह सकते हैं। तो पहले देख लेते हैं कि इथेनॉल क्या होता है। इथेनॉल बेसिकली जो अल्कोहल, ड्रिंकिंग अल्कोहल है, उसी को इथेनॉल बोलते हैं। उसका फॉर्मूला होता है C two H five O H, जो कि इसको अल्कोहल बनाता है। इसको मिथाइल अल्कोहल भी बोलते हैं, इथेनॉल भी बोलते हैं, ड्रिंकिंग अल्कोहल भी बोलते हैं, या सिंपली आप इसको अल्कोहल भी बोल सकते हो। तो इसकी चर्चा क्यों है? इसकी चर्चा इसलिए है कि पेट्रोल में या बायोफ्यूल्स में इसको ब्लेंड किया जा सकता है। ब्लेंड करने का मतलब क्या हुआ कि अगर पेट्रोल है, 10 लीटर पेट्रोल है, तो उसमें 1 लीटर इथेनॉल डाल दो, कितना हो गया? 11 लीटर। ठीक है, तो फायदा इससे क्या होगा? फायदा इससे ये होगा कि 10 लीटर पेट्रोल जो है वो हमें इंपोर्ट करना पड़ता है, लेकिन इथेनॉल जो है वो इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा। इथेनॉल कैसे बनेगा फिर? इथेनॉल बनेगा जो जब गन्ने को आपने देखा होगा तो गन्ने से जब रस निकल जाता है तो उसका जो बैगेज बचता है, उसका जो रेसिड्यू बचता है, उससे बनेगा, उसको फर्मेंट करके बनेगा। फूड ग्रेन जो हमारे घरों में वेस्ट होता है उससे बनेगा। एग्रीकल्चर में जो वेस्ट निकलते हैं, जो स्टबल्स को बर्न किया जाता है, जो अभी इतना बड़ा इशू है, उससे पैसे आ सकते हैं, उससे इथेनॉल बना के उसको बेचा जा सकता है, उससे फार्मर्स पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इथेनॉल से पेट्रोल को ब्लेंड करना, डीजल को ब्लेंड करना, बेसिकली पूरा बायोफ्यूल को ब्लेंड करना। क्या ये पहली बार हो रहा है दुनिया में? नहीं, ये 1980s के दौर से चल रहा है। पहली बार ब्राजील में फिएट एक कार कंपनी थी, उसने शुरू किया था। ठीक है, अभी बहुत सारे देशों में और खासकर डेवलप्ड कंट्री में ये अच्छे से चल रहा है। ठीक है, तो चर्चा में क्यों है? चर्चा में इसलिए है कि इसको जो हमारा टारगेट था 20% ETHANOL BLENDING, वो 2030 तक अचीव करना था, बट इसको 5 साल एडवांस कर दिया गया है। क्यों कर दिया गया है? एक तो कि कंट्री का परफॉर्मेंस मतलब कि इस डायरेक्शन में अच्छा चल रहा है, दूसरा है कि पेट्रोल का इंपोर्ट बिल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तीसरा है कि एनवायरनमेंट पॉल्यूशन भी ज़्यादा बढ़ रहा है। तो इन सब चीज़ों को लेके ETHANOL BLENDING का जो टारगेट है वो 3-5 साल एडवांस कर दिया गया है। ठीक है, पहले क्या था हमारे यहाँ, शुगर ग्रोइंग एरियाज में ही इथेनॉल प्रोडक्शन जो था वो कंसंट्रेटेड था, लेकिन अब फूड ग्रेन वेस्ट से भी, एग्रीकल्चरल रेसिड्यू से भी, एग्रीकल्चरल वेस्ट से भी इथेनॉल बनाने का प्लांट लगाया जाएगा। सो 20% जो है पेट्रोल को ब्लेंड करना है 2025 तक, डीजल 2030 तक 10% है। ठीक है, फायदा इससे क्या होगा? एनवायरनमेंट को भी फायदा होगा, फार्मर को भी फायदा होगा। कैसे? एनवायरनमेंट को फायदा होगा कि देखिए हम फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल करते हैं, फॉसिल फ्यूल्स को एक, उसको एक्सट्रैक्ट करने से लेके यूज करने तक एक पॉल्यूशन फुटप्रिंट तो बनता ही बनता है, मतलब पॉल्यूशन होता ही होता है। अब अगर हम स्टबल जो बर्न किया जाता है उसको बर्न करने के जगह उससे इथेनॉल निकालने के लिए उसका इस्तेमाल करें तो एक तो कि बर्न करने से जो पॉल्यूशन होता है वो बच गया, दूसरा है कि उसके उतना इक्विवेलेंट जो पेट्रोल जलता है वो जलना बच गया, तो इसलिए एनवायरनमेंट को काफी फायदा है। इसके अलावा एग्रीकल्चरल वेस्ट जो है वो सबका निदान हो जाएगा, फूड ग्रेन वेस्ट जो है उसका निदान हो जाएगा, तो वेस्ट मैनेजमेंट के लिए भी अच्छा है। तीसरा है कि भाई जो शुगर केन का ओवर प्रोडक्शन हो रहा है एक तरह से, उस वजह से प्राइस जो है वो कम हो जा रहा है, तो गन्ने किसान जो है वो काफी परेशान रहते हैं, तो उनको भी एक इनकम सिक्योरिटी होगा कि चलो भाई अब अच्छा इनकम मिल रहा है, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं। इशू क्या है कि इथेनॉल का प्रोक्योरमेंट जो है वो एडमिनिस्ट्रेड प्राइसिंग मैकेनिज्म पे है, यानी कि हर साल के लिए प्राइस फिक्स कर दिया जाता है। अब किसी भी चीज का प्राइस अगर फिक्स कर दिया जाएगा, मार्केट डायनेमिक्स के हिसाब से वो अप एंड डाउन नहीं होगा, तो कभी-कभी वो कॉस्टली प्रोसेस हो जाता है। But since India is in initial phase of this development, तो ये ठीक है, ठीक है। अ, अगर हम इंडिया को कंपेयर करें दूसरी कंट्री से तो हमारे यहाँ इथेनॉल का प्राइस लिटिल बिट हाइयर है, बट ठीक है, अभी इनिशियल फेज है तो इतना चल सकता है। जो एक और प्रॉब्लम है वो है कि excessive use of water for ethanol production, ठीक है। यहाँ कहा गया कि एक रिपोर्ट है उसमें कहा गया कि एक litre ethanol, one litre of ethanol consume twenty eight hundred sixty litres of water, ठीक है। जैसे शुगर केन है तो शुगर केन तो अपने आप में वाटर इंटेंसिव है, ठीक है, तो उसका अगर तो फूड कंजम्पशन के लिए इस्तेमाल हो रहा है तो ठीक है। अगर इथेनॉल प्रोडक्शन के लिए ही सिर्फ शुगर केन का को प्लांट किया जा रहा है, उसका एग्रीकल्चर किया जा रहा है, उसका फार्मिंग किया जा रहा है सिर्फ इथेनॉल प्रोडक्शन के लिए, तो आप समझो कि कितना वाटर कंज्यूमिंग हो जाएगा सिर्फ इथेनॉल को प्रोड्यूस करना, ठीक है। तो आगे से फेस वैल्यू में इथेनॉल तो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन इसका जो रियल वैल्यू है तो उसमें तो इतना वाटर कंज्यूम हो जा रहा है। अब इतना वाटर कंज्यूम हो रहा है तो इसको निकालने के लिए फिर डीजल इंजन भी चल रहा होगा, तो वो भी इन्वायरमेंट को पॉल्यूट कर रहे होंगे। तो ये सब इनिशियल फेज का प्रॉब्लम है, इसको ओवरकम करना होगा। मोर इन्वायरमेंटली सस्टेनेबल क्रॉप, यानी शुगर केन के अलावा दूसरा भी जैसे जेट्रोफा है, है ना, तो उस पर हमें शिफ्ट करना होगा। इसके अलावा हमें agricultural waste and food wastage पे ज़्यादा फोकस करना होगा, ठीक है। अभी फिलहाल क्या है, अराउंड 90% जो है वो शुगर से ही इथेनॉल प्रोक्योर किया जाता है, इथेनॉल प्रोड्यूस किया जाता है। तो ये था पूरा इथेनॉल का कहानी। प्रीलिम से पूछा जा सकता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि पेट्रोल का प्राइस बढ़ रहा है, पेट्रोल को लेके बहुत चर्चा पिछले 4-5 साल से चल रही है कि प्राइस बहुत कम हो गया था, फिर अचानक से बहुत राइज करने लगा। इसके अलावा एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी को लेके बात चल रहा है, फार्मर्स इनकम डबल करने की बात चल रही है। तो ये सब चीजों को लेके ETHANOL BLENDING पूछा जा सकता है। Thank you guys.